हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Saikat, आप देख रहे हैं Tech Rack. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार आज के वीडियो में हम लोग discuss करेंगे एक windows package manager के बारे में। windows package manager का मतलब मैं आपको समझाऊं उससे पहले मैं आप, आपको ट्रेडिशनल वे बताता हूं कैसे आप विंडोज़ में फाइल्स को इंस्टॉल करते हैं। जनरली जो है कि आप एक ई फाइल को डाउनलोड करते हैं और उस ई फाइल को डाउनलोड करने के बाद आप उसमें क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद आपको एक विंडो खुल जाता है आपके पास, और उस विंडो में आपके पास इंस्ट्रक्शंस रहते हैं कि आपको उस प्रोग्राम को कैसे इंस्टॉल करना है। आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके उस प्रोग्राम को इंस्टॉल करना पड़ता है, जो कभी-कभी थोड़ा सा टायरसम लगता है क्योंकि आपको उस डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में उस प्रोग्राम को इंस्टॉल करना है, लेकिन फिर भी आपको नेक्स्ट नेक्स्ट हर बार दबाना पड़ रहा है और वो कभी-कभी थोड़ा सा बोरिंग लगता है, स्पेशली जब आप कोई ऐसा ओएस से आते हैं जहाँ पर आपके पास पैकेज मैनेजर्स जो है वो पहले से ही मौजूद हो, जैसे आपका मैक ओएस हो गया या फिर आपका लिनक्स हो गया, जहाँ पर मैक ओएस में आपके पास जो डिफ़ॉल्ट Package Manager है उसका नाम है होम ब्रू, और जो आपके पास लिनक्स है उसमें आपका जो डिफ़ॉल्ट Package Manager है उसका नाम है ए पी टी गेट। तो ऐसे एनवायरनमेंट से अगर आप आते हैं तो आपको कभी-कभी बोरिंग लगता है विंडोज़ में प्रोग्राम्स को इंस्टॉल करने में, और मेरे को भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता था। तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा रिसर्च किया और थोड़ा सा रिसर्च करने के बाद मेरे को बहुत ही सही वाला विंडोज़ का Package Manager मिला है, जिसको आज मैं आपको साथ सामने लाने वाला हूँ और आपके साथ discuss करने वाला हूँ। तो इस Package Manager को यूज़ कैसे करना है, आपको इसकी मदद से प्रोग्राम्स को इंस्टॉल कैसे करना है, अनइंस्टॉल कैसे करना है और प्रोग्राम्स को आपको लेटेस्ट वर्जन में अपग्रेड कैसे करना है। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखते रहिए। और हाँ, इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा useful tip बताऊंगा जिससे आपका जो ये Package Manager है इसको यूज़ करने में आपको बहुत ही ज़्यादा मदद होगा। तो उसके लिए इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखिएगा। और हाँ, अगर मेरा एफर्ट आपको थोड़ा सा भी पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा, हमारे चैनल को subscribe कर दीजिएगा और अपना जो कमेंट्स है वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपने वीडियो पे। तो यहाँ पर देखिए, मैं आ गया अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पर आने के बाद मैं सबसे पहले जो अपना फेवरेट ब्राउज़र है उसको खोल लेता हूँ। आप क्रोम से भी ये काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर जाने के बाद आपको सबसे पहले सर्च करना है chocolatey. अगर आपको जो ब्राउज़र है वो किसी दूसरे जो मतलब सर्च इंजन से सर्च करता है तो आप गूगल डॉट कॉम के कॉम में जाने के बाद वहाँ से भी आप chocolatey सर्च कर सकते हैं। chocolatey सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर जो फर्स्ट लिंक है उसमें आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप इस पेज में आ जाएंगे। इस पेज में आने के बाद आपको गेट स्टार्टेड में क्लिक करना होगा और गेट स्टार्टेड में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाना है। थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको इस पार्ट में आ जाना है और इस पार्ट में आने के बाद आपको क्या करना है कि आपको फटाफट से अपना पावर शेल खोल लेना है। अगर आपके कंप्यूटर में पावर शेल इंस्टॉल नहीं है तो आप इसको ऐप स्टोर में जाके इंस्टॉल कर सकते हो, वो बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। अगर आपको नहीं पता तो आप कमेंट सेक्शन में वो चीज़ लिख सकते हैं, मैं एक अलग वीडियो में उस, वो बता दूंगा। अभी मैं उस चीज़ को स्किप कर रहा हूँ, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर पावर शेल में चला जाऊँगा और पावर शेल में जाने के बाद एक चीज़ मैं भूल गया, ये जो पावर शेल है इसको मेरे को जो है एडमिनिस्ट्रेटर परमिशंस के साथ रन करना है, नहीं तो ये जो कमांड्स मैं आपको बता रहा हूँ वो आपका रन नहीं करेगा। और उसके बाद आपको जो ये पहला कमांड है वो आपको लगाना है, जो है गेट एग्जीक्यूशन पॉलिसी। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने कंट्रोल सी से कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं इस चीज़ को पेस्ट कर देता हूँ। और पेस्ट करने के बाद मैं यहाँ पर एंटर दबाता हूँ। एंटर दबाने के बाद अगर आपको ऑल साइंड आ रहा है तो बहुत अच्छा है, आपका सारी चीज़ें सेट है। अगर आपका यह ये पार्ट आपका रेस्ट्रिक्टेड आ रहा है, मतलब गेट एग्जीक्यूशन पॉलिसी जो है आपका एग्जीक्यूशन पॉलिसी जो है रेस्ट्रिक्टेड है, तो आपको उसको ऑल साइन में चेंज करने के लिए ये कमांड लगाना है जो है सेट एग्जीक्यूशन पॉलिसी और उसके बाद स्पेस देगा ऑल साइंड। और इस ये करने के बाद अगर आप इस कमांड को फिर से रन करेंगे तो आपका ऐसा ही दिखाएगा जो मेरा दिखा रहा है ऑल साइंड। तो उसके बाद आप Chocolatey इंस्टॉल करने के लिए एकदम रेडी है। तो आपको ये जो कमांड है, जो ये बड़ा कमांड है, इसको आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ से आप इस बटन में क्लिक करके भी आप कॉपी कर सकते हैं क्लिप बोर्ड में, या फिर आप आ, मतलब सिलेक्ट करके भी राइट क्लिक करके कॉपी कर सकते हैं। मैं इस बटन पर क्लिक करता हूँ और ये चीज़ मेरा फुल कॉपी हो गया। और कॉपी होने के बाद यहाँ पर आपको आना है और इस चीज़ को आपको पेस्ट कर देना है। और पेस्ट करने के बाद अगर आप एंटर दबाएंगे तो आपका जो Chocolatey है वो आपका इंस्टॉल हो जाएगा। मेरे कंप्यूटर में पहले से ही Chocolatey इंस्टॉल्ड है तो मैं इसको फिर से इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ, तो मैं इसको अभी बंद कर देता हूँ। और बंद करने के बाद अभी आप CMD से भी काम कर सकते हैं और आप पावर सेल से भी काम कर सकते हैं। तो मैं आपको CMD recommend करूँगा क्योंकि मेरे को अच्छा लगता है यार, आप पावर सेल से भी कर सकते हैं, सेम कमांड सबको लगाने हैं। तो उसके बाद आपको ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है कि इस चीज़ को आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। अगर आप नहीं करेंगे तो आपके पास एडमिन राइट्स नहीं रहेंगे और आप कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते। तो मैं यहाँ पर इस चीज़ को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देता हूँ और मैं इस चीज़ को येस करता हूँ। और येस करने के बाद मैं इस वेबसाइट में फिर से चला जाऊँगा और फिर से चले जाने के बाद मैं यहाँ पर सबसे पहले बैक चला जाता हूँ। और बैक जाने के बाद आपको बता दूँ क्या जा, कहाँ जाना है। आपको फाइंड पैकेज में जाना है और फाइंड पैकेज में जाने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। और अगर आपके कंप्यूटर में चौको ठीक से इंस्टॉल हुआ है कि नहीं वो आपको अगर चेक करना है तो आपको यहाँ पर बस लिख देना है चौको और आपको एंटर दबा देना है। एंटर दबाने के बाद यहाँ पर आपको कोई भी वर्जन अगर दिखा रहा है तो आपका कंप्यूटर में ठीक से Chocolatey इंस्टॉल हो गया है। उसके बाद इस पेज में जाने के बाद आपको तमाम सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, आपको भर भर के सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे जो आप Chocolatey की मदद से एक जो ये कमांड है इससे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आपको बस लिखना है चौको इंस्टॉल और उसके बाद आपको सॉफ्टवेयर का नाम लिखना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेता हूँ जो आप मेरे कंप्यूटर में पहले से नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं सेवन जिप इंस्टॉल अगर करना चाहता हूँ तो मेरे को ये कमांड रन करना है जो है choco install seven zip dot install. तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से भी आप कॉपी कर सकते हैं कॉपी टू क्लिप बोर्ड में क्लिक करके। तो इसको करने के बाद आप यहाँ पर इसको पेस्ट कर दीजिए और पेस्ट करने के बाद अगर आप एंटर दबाएंगे तो ये आपका इंस्टॉल हो जाएगा। हाँ, एक चीज़ मैं आपको और बता देना चाहता हूँ, choco install seven zip dot install मतलब जो भी आपका प्रोग्राम है वो लिखने के बाद अगर आप एक डैश वाई लगा देंगे तो आपके पास ऐसा कभी कभी प्रॉम्प्ट, देखिए यहाँ पर फॉर एग्जांपल मेरे पास ये प्रॉम्प्ट आ गया कि आप इस स्क्रिप्ट को रन करना चाहते हैं कि नहीं। तो मैं अगर इस स्क्रिप्ट को रन करना चाहता हूँ तो मेरे को वाई दबाना पड़ेगा। और ये मेरे को बहुत बार ऐसा होता है कि आप प्रोग्राम इंस्टॉल करने दे देते हैं अपने लैपटॉप में, आप कोई दूसरा काम करने लगते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर डैश वाई अगर लगा देंगे तो आपका काम हो जाएगा। मैं आपको बाद में और एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके वो चीज़ आपको दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर वाई दबा दबाऊँगा और उसके बाद मैं एंटर दबाता हूँ। एंटर दबाने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे हम, थो, थोड़ा सा वेट करने के बाद ये सॉफ्टवेयर आपका इंस्टॉल हो जाएगा। देखिए installing seven zip dot install sixty four bit version आपका इंस्टॉल हो रहा है। अगर आपका जो विंडोज़ है वो आपका थर्टी टू बिट है तो ये अपने आप थर्टी टू बिट इंस्टॉल कर देगा। देखिए कितना मतलब पावरफुल सॉफ्टवेयर है कि ये मतलब आपका डिटेक्ट कर लेता है कि आपके जो आर्किटेक्चर ओ एस आर्किटेक्चर है उसके ऊपर गेस करके ये ठीक वो ठीक ठाक चीज़ आपका इंस्टॉल कर देता है। ये चीज़ आपका इंस्टॉल सेवन जिप आपका इंस्टॉल हुआ कि नहीं वो थोड़ा सा चेक कर लेते हैं हम। सेवन जिप, अरे यार क्या हो गया, अच्छा सेवन सी मैंने लिख दिया गलती से, अरे यार क्या दबा रहा हूँ, सेवन जिप। तो देखिए सेवन जिप आपका इंस्टॉल हो गया है। तो मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो इस पर क्लिक करने के बाद देखिए मेरा सेवन जिप खुल गया। तो अगर आप देखना चाहते हैं कि chocolatey की मदद से अगर आपने इंस्टॉलर डाउनलोड करके डॉट ई एक्स सी फाइल से कोई रन फाइल रन किया होगा तो वो चीज़ आपका यहाँ पर लिस्टेड नहीं होगा, लेकिन आपने chocolatey की मदद से जितने भी पैकेज इंस्टॉल किए होंगे वो अगर आप उसका अगर आप लिस्ट देखना चाहते हैं तो उसके लिए हमें आपके पास एक बहुत ही सिंपल कमांड है जो है चौको, और उसके बाद आपको लिखना है लिस्ट, और उसके बाद आपको लिखना है लोकल कॉपी, और यहाँ पर I guess यहाँ पर एक डैश भी लगता है, लोकल कॉपी, और यहाँ पर आपको एंटर दबा देना है। और यहाँ पर मेरे को डैश फॉर शायद नहीं लगाना होता है, एक मिनट, यहाँ पर शायद मेरे को डैश नहीं लगाना होता है, एंटर। और ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है, ज़ीरो पैकेज फाइंड क्यों हो रहा है पता नहीं। ओ सॉरी, आपको लोकल कॉपी नहीं लिखना पड़ता, आपको सिर्फ लोकल लिखना पड़ता है, I am so sorry. और ये लिखने के बाद आपके पास पूरा लिस्ट आ जाएगा कि आपने chocolatey की मदद से क्या क्या फाइल प्रोग्राम्स आपने इंस्टॉल किए हुए हैं। देखिए मैंने इतने सारी चीज़ें जो है ये मैंने chocolatey की मदद से इंस्टॉल किया है, तो ये आपके पास पूरा लिस्ट आ गया कि ये ये चीज़ें आपने chocolatey की मदद से इंस्टॉल किया हुआ है। तो ठीक है, अगर आप कोई पैकेज जो है उसको आप अनइंस्टॉल करना चाहते हैं chocolatey की मदद से, तो आपको क्या करना होगा, आप यहाँ पर चौको अनइंस्टॉल और उसके बाद आपको उसी जो जिसको आपने इंस्टॉल किया था उसी का आपको जो नाम है वो आपको लगा देना है, जो है सेवन जिप इंस्टॉल। अरे यार क्लिक नहीं हो रहा है, इस पूरा चीज़ को ही पहले कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ पर पहले पेस्ट कर देता हूँ और उसके बाद इस चीज़ को हटा देता हूँ। <laughs> पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है। और इसको मैंने हटा दिया और हटा देने के बाद अगर आप यहाँ पर एंटर दबा देंगे, और फिर से मैंने वाई नहीं दबाया, मेरा गलती है, सॉरी। और आपको फिर से एक बार प्रॉम्प्ट पूछेगा ही ज़रूर। हाँ देखिए पूछा इसने कि मेरे आपको इस चीज़ को अनइंस्टॉल करना है कि नहीं, आपको स्क्रिप्ट को रन करना है कि नहीं। ये बेसिकली क्या करता है कि स्क्रिप्ट बनाता है और स्क्रिप्ट से जो फाइल है उसको मतलब सर्वर से डाउनलोड करता है और डाउनलोड करने के बाद आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल या फिर अनइंस्टॉल कर देता है। देखिए थोड़ा सा टाइम ले रहा है अनइंस्टॉल होने में और इसने अनइंस्टॉल कर दिया। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है Chocolatey uninstalled one out of one packages. और इसके बाद एक बार चेक कर लेते हैं कि मेरा हमारा सेवन जिप अभी तक इंस्टॉल्ड है कि नहीं। तो हम लिखते हैं अगर सेवन जिप, तो देखिए हमारे कंप्यूटर से सेवन जिप हट गया है। देखिए यहाँ पर कोई भी सर्च रिजल्ट्स नहीं आ रहा है। तो ऐसे ही आपको प्रोग्राम को इंस्टॉल अनइंस्टॉल करना इतना ईजी है। और अगर आपको जितने भी आपके कंप्यूटर में प्रोग्राम्स है जो आपने chocolatey की मदद से इंस्टॉल किए है उनको आपको लेटेस्ट वर्जन में अपग्रेड करना है तो आपको लिखना है बस चौको अपग्रेड और उसके बाद आपको लिख देना है ऑल। अगर आप, आप सब कुछ को करना चाहते हैं तो ऑल लिख दीजिए। अगर आपको एक स्पेसिफिक प्रोग्राम को बस अपग्रेड करना है तो स्पेसिफिक प्रोग्राम का नाम लिख दीजिए। तो मैं यहाँ पर ऑल दबाता हूँ और थोड़ा एंटर दबाता हूँ। देखिए थोड़ा सा टाइम ले रहा है और टाइम लेने के बाद ये आपका अपग्रेड कर देगा। ये बोल रहा है कि सारी चीज़ें आपके जो है वो आपके जो लेटेस्ट वर्जन है उसी पे अपग्रेडेड है, तो इसने कुछ भी अपग्रेड अभी तक नहीं किया। लेकिन अगर आपका कोई नया वर्जन कभी आ जाता है तो आप अगर ये कमांड रन कर देंगे, बस एक कमांड से आपका सारे चीज़ें अनइंस्टॉल मतलब सॉरी अपग्रेड हो जाएगा। तो ये आपका टेक्निक था और यही सारे कमांड्स थे। और मैं अभी आपको एक जो मैंने बोला था कि आपको एक बोनस टिप दूंगा जिसकी मदद से आप chocolatey को बहुत ही ईजिली यूज़ कर सकते हो, वो है कि आप कभी-कभी क्या होता है कि आप कमांड प्रॉम्प्ट को रन कर देते हैं और आपको पता चल, चलता नहीं कि इसने आपने एडमिनिस्ट्रेटर से रन किया है या फिर नॉर्मल यूज़र से रन किया है। और आप नॉर्मल यूज़र से रन करने के बाद अगर आप जो है वो चौको इंस्टॉल लिखते हैं तो आपका वो कमांड्स काम नहीं करते, क्योंकि वो सिस्टम फाइल्स पे डायरेक्ट राइट करता है और आपका अगर पास अगर एडमिन राइट्स नहीं होगा तो आप वो चीज़ नहीं कर सकते। तो उसके लिए मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ जो है कि हम यहाँ पर एक शॉर्टकट बना देंगे जिसमें अगर आप क्लिक करेंगे, करेंगे तो वो बाय डिफ़ॉल्ट आपके एडमिनिस्ट्रेटर से ही खुलेगा। तो वो चीज़ अगर आपको करना है तो आप यहाँ पर लिख दीजिए सी एम डी, और सी एम डी लिखने के बाद इस चीज़ को आप कॉपी कर लीजिए, मतलब ओपन फाइल लोकेशन आप पहले कर लीजिए और फाइल लोकेशन करने के बाद इस चीज़ को कॉपी कर लीजिए, इस शॉर्टकट को, और कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं विंडोज़ में फॉर एग्जांपल पेस्ट कर देता हूँ, विंडोज़ नहीं डेस्कटॉप में पेस्ट कर देता हूँ। और डेस्कटॉप में पेस्ट करने के बाद देखिए पेस्ट हो गया। और पेस्ट होने के बाद आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टीज़ में जाना है और प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, फॉन्ट्स नहीं, आपको यहाँ पर मैं भी बोल रहा हूँ यार कहाँ पर जाना था, शॉर्टकट में जाना है। और शॉर्टकट में जाने के बाद आपको एडवांस में जाना है और एडवांस में जाने के बाद आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर जो है ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करके ओके कर देना है। देखिए ओके करने के बाद जब भी आप कमांड प्रॉम्प्ट को खोलेंगे देखिए एक प्रॉम्प्ट दिखाएगा। मैं यहाँ पर डायरेक्ट क्लिक कर रहा हूँ, मैं मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये फिर भी आपका एडमिनिस्ट्रेटर से ही खोलेगा। अरे यार क्यों नहीं खुल रहा है, शायद मैंने उसको सेव नहीं किया था। मैं यहाँ पर फिर से शॉर्टकट में जाऊँगा, advanced run as administrator, okay apply, अच्छा अप्लाई करना है और उसके बाद आपको ओके करना है। मैं अगर इसको रन करता हूँ तो देखिए ये हर बार आपके एडमिनिस्ट्रेटर से ही खुलेगा। अगर आप गलती से भी डायरेक्ट क्लिक कर देते हैं तो आपको ये एडमिनिस्ट्रेटर से ही हमेशा खुलेगा। और इसका अगर आपको एक टास्क बार में एक शॉर्टकट चाहिए तो उसके लिए आप यहाँ पर राइट क्लिक कर लीजिए और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से आप कर दीजिए send to task bar, pin to task bar. इसमें अगर आप क्लिक करेंगे तो देखिए इसमें भी अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका ये एडमिनिस्ट्रेटर से ही डायरेक्ट खुलता है। देखिए यहाँ पर नीचे ऊपर लिखा हुआ है एडमिनिस्ट्रेटर कमांड प्रॉम्प्ट। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।